Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं class7science chapter1 the livingworldadaptations and classification का नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें बोला गया है whatistheinterrelationshipbetweenadaptationsoforganismsandtheirsurroundings। तो इस क्वेश्चन का मतलब क्या है कि व्हाट यानी क्या है, इंटर रिलेशनशिप यानी कि आपस में क्या संबंध है, किस किस के बीच में, बिटवीन यानी कि बीच में, किसके बीच में, adaptations of organism. देखिए कोई भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, राइट, वो अपने सराउंडिंग के हिसाब से कुछ चेंजेस करता है अपनी बॉडी में, यानी कि adaptations होते हैं उनके बॉडी में। तो जो ये organism adaptations करते हैं, यानी कि जो organism चेंजेस एडॉप्ट करते हैं, चेंजेस अपनाते हैं, उनका और उनके सराउंडिंग में यानी कि आसपास के माहौल में क्या आपस में संबंध है। तो चलिए इसके आंसर को समझते हैं। तो देखिए students, adaptations of organisms depends on the changes in the surroundings. कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो adaptations करता है, चेंजेस करता है अपनी बॉडी में, वो डिपेंड करता है कि उसके आसपास की जो सराउंडिंग है उसमें क्या-क्या चेंज हो रहे हैं, यानी कि जो सराउंडिंग में जो चेंजेस हैं उसके हिसाब से ही ऑर्गेनिज्म जो है वो एडॉप्टेशन शो करता है, यानी कि चेंजेस शो करता है, यानी कि उनकी बॉडी में चेंजेस होते हैं, adaptations होते हैं। To adjust with those changes in the surroundings, adaptation takes place gradually and continuously in organism. तो ये जो सराउंडिंग में जो चेंजेस हुए हैं, जो बदलाव आए हैं, ओके, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म के जो आसपास की जो सराउंडिंग है उसमें जो चेंजेस आए हैं, उन चेंजेस को एडजस्ट करने के लिए, टू एडजस्ट यानी कि एडजस्ट करने के लिए, यानी कि मेंटेन करने के लिए एडॉप्टेशन यानी कि चेंजेस जो है वो टेक्स प्लेस यानी कि होते हैं उन लिविंग ऑर्गेनिज्म में। अब देखिए ये जो एडॉप्टेशन जो चेंज हो रहे हैं उन लिविंग ऑर्गेनिज्म में, वो एकदम से नहीं होते, वो ग्रेजुअली होता है। ग्रेजुअली यानी कि धीरे धीरे होता है, एकदम से चेंजेस नहीं होते हैं स्टूडेंट्स। एडॉप्टेशन होते हैं, चेंजेस होते हैं, वो धीरे धीरे होते हैं और कंटिन्यूअसली होते हैं, लगातार होते हैं। ऐसा नहीं कि एक बार चेंज हो गया काम खत्म, नहीं, ये जो चेंजेस हैं, जो एडॉप्टेशन है, ये कंटिन्यूअसली लगातार होते रहते हैं उन ऑर्गेनिज्म में। तो इस तरीके से, ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से सराउंडिंग और एडॉप्टेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म का बहुत क्लोज इंटर रिलेशनशिप है, बहुत गहरा आपस में संबंध है। कैसे कि जो चेंजेस सराउंडिंग में होंगे उसी हिसाब से लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो adaptations करेंगे, चेंजेस अपनाएंगे अपने बॉडी में, उनके काम करने के तरीके में। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।